देंगे कोशिन कहा है कि क्वट्टम नंबर्स के बताओ कि सिख्थ पीरेड में 32 एलेमेंट्स होते हैं पहले पीरिड में 2 एलेमेंट्स कि दूसरे पीरेड में कितने एलेमेंट्स के आठ दो स्ब्लॉग और 6 इलओक है यह हो गया हमारा सेकंड पिरिड थर्ड पीरिट में कितने अलिमेंट्स अगेन आठ थर्ड पीड में कितने अलिमेंट्स में अठारा तो अगर हम ध्यान दे पहले पीरिट में दो दूसरे में आठ इसरे में आठ 288 यह क्या है तो चल्ड के एलेक्ट्रॉं जाद है 288 1818 ऐसे बढ़ते हैं बोहर के शेल्स और और क्वांटम मॉडल के शेल्स बिल्कुल सेम है अगर तुम्हें पता हो वन हैस्टू फर्स्ट शेल बन एस्ट वन और वर इस तो दैट मींस फर्स शेल में फ तो यह हो गया सेकिंड शेल थर्ड शेल में 3s23p6 फीडी टेन होता है पर वह बढ़ता नहीं है वह फॉरेस के बात बढ़ता है यादा रहे है तो थर्ड शेल में पहले तो सिरफ कितने एलेक्ट्रॉन भरेंगे आठ 288 फिर आएगा हमारा 4s2 3d10 4p6 तो जाएंगे हमारे कि सब्सक्राइब तो अब यह सब चीज़े तो हम अपने दिवांग में समझा रहा हूं कैसे लिखेंगे पेपर में लिखने का वही एक तरीका है यह जो इलेक्ट्रॉनिक कंफिरेशन का भी है यूनों नोबल गास इदर ns2 n-2f वाण 14-14 एंड यह जल्दी नहीं का लिए थे स्कूल स्कूल भी नहीं करना पड़ता था दो से किन में आ जाता था कहले तो अब कोश्चिन कहा रहा है किसके बेसिस पे समझा तो इसमें नमबर होता है उस शेल का नमबर को अटम भी होता है तो प्रियोडिक टेबल में इस अल्सो इकल टू पिरेट का नमबर किसके एकल होता है कौन से 6 पिरेट की बात कर रहा है तो एन इको 6 जाल तो है इनको क्या डाल तो 6s 2 6-2 4f में कितने 14 6-1 5d में 10 6p में 6 अब तुम बोलोगे इन 6th period according to the quantum number the filling is in this order as we can see there are 2, 14, 10, 6 32 electrons to be filled कितने electrons to be filled so there must be 32 elements so there must be 32 बात समाज में आई या नहीं आई आई आगे तो हम क्या बोलेंगे जो भी पिरेट का नमबर दिया चाहिए इसमें डाल दो और पिर electron count कर लो जितने electron है उतने elements होगे हर एक पिरेट तो यह explanation लिखा लिख लिए है समने है के कुप लुड़ में है यहा हम कितने।